सिब मंदिर जिससे विज्ञानिक भी है हैरान यह सिब जी का कैलास मंदिर जो कि महाराष्टे के अरंगावाद में इस्तित है यह मंदिर आज के विज्ञानिकों के सीरे सीरे क्योंती देता है कुछ विज्ञानिक इसे 1900 साल पुराना बताते हैं तो कुछ विज्ञानिकों का कहना है कि यह मंदिर 600 साल पुराना भी हो सकता है हैरान करने वाली बा Taniko तो यह है कि यह मंदिर ईट और फटर को तोड़कर नहीं बनाया गया ब150 से बनाया है इसलिए इस मंदिर का निर्मान कब किया गया था आज के विज्ञानिकों के लिए ये जानना मुश्किल होता जा रहा है ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर को बनाने में सिर्फ 18 साल का समय लगाता लेकिन विज्ञानिकों की माने तो इस 100 फुट उचे विशाल मंदिर को आज की तकनिक से 50 साल में भी नहीं बनाया जा सकता इस मंदिर की एक और अचीब बात ये है, इस मंदिर को उपर से नीचे की और बनाया गया है जो कि ये बचाता है कि उस समय का विज्ञान कितना विक्सित रहा होगा इसे देखने पर ऐसा लगता है कि एक पतर की खुदाई करके बनाया गया है लेकिन अगर ऐसा हुआ भी होगा तो इस मंदिर के अंदर से 4 लाग तन पतर निकले होंगे अगर इस मंदिर में काम करने वाले लोग 12 घंटे 18 साल तक बिना रुखे काम करते तो उन्हें रोज हर घंटे 5 तन पतर निकानने पड़ते जो कि बिना अधूनिक मसीन के संभव ही नहीं हो सकता विज्ञानिकों का कहना है अगर ये 18 सालों में बनाया गया था तो ये आज के विज्ञानिक के लिए चुनोती है क्योंकि ऐसा करना आज की टेक्नोजी के लिए भी संभव नहीं है वहीं एक सवाल ये भी खड़ा होता है अगर ये टेंपल खुदाई करके बनाये गया था तो जो पतर उसमें से निकले के वो आखिर गए कहा खोजबीन के दुआरविज्ञानिकों को वहां से कोई पतर नहीं मिले और नहीं वैसे पतर किसी और इमारत को बनाने में पिर्योग किये गए तो क्या सच्नु प्रातिन समय में रहने वाले इंसानों ने इसे 18 साल में बना कर खड़ा कर दिया था क्या ये एलियंस दुआरा बनाया गया था क्या था इस मंदिर के पीछे का रहस्य हमारे वेदो का अध्यन करने के बाद उनमें से कुछ ऐसा मिला जो इस मंदिर से जुड़ा हो सकता है वेदों में एक ऐसा अस्थ के बारे में बताये गया है जिसके जरी इस मंदिर को बनाना मुम्किन हो सकता है इसके इसमार से पत्तर को भी हवा बनाये जा सकता है तो क्या ये संबब था? जिस अस्त का वर्णन वेदों में किया गया था, वो सच में बेहधी विक्षित अस्त था केलास मंदिका रहचे सिर्फ यही नहीं खतम होता उसमें कई ऐसी गुफाएं भी पाई जाती हैं जो कहां जाकर अंतोती हैं कोई नहीं जानता तो आखिर उन गुफाओं में ऐसा क्या था जो कोई वहाँ जाने की हिम्मत नहीं करता था यह थी एसमेंस रिपोर्ट